अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? ठीक हैं। हम बेटा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का चैप्टर कर रहे हैं, उसमें हमने जहाँ तक पढ़ा था वहीं से हम दोबारा से कंटिन्यू करते हैं अपने टॉपिक को, ताकि आपको आपका थोड़ा रिव्यू हो और आपको याद रहे कि हमने कौन सा काम किया था। जी, हमने जो है ये टॉपिक पढ़ा था रिप्रेजेंटेशन ऑर्गेनिक फार्मूले की किस तरीके से होती है, ठीक है। और हमने आपको ये फोर इसकी काइंड्स बताई थी। और हम यहीं से दोबारा अपना कंटिन्यू करते हैं। देखिए यहाँ हमने क्योंकि आपको ये टेबल नहीं बताया था, ये चार्ट नहीं बताया था, तो ये देखें इस टेबल में आपको क्या बताया, ये compound molecular formula and the structure formula and condense formula. Now you know about it. The compound molecular formula shows the number of atoms of an element. Carbon का वन एटम, हाइड्रोजन के फोर एटम, ठीक है। And the structure formula, how atom bounded, किस तरह एटम बाउंडेड होते हैं, सिंगल बॉन्ड, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड, ठीक है। ये तो आपको एग्जांपल्स दे रखी हैं, तो मैं सिंगल बॉन्ड की दी, आगे जाके आप पढ़ेंगे। Now condense formula means formula is similar like but not the this line is present in it, means bond line is not present in it, bond line is absent in this formula, bond line is erased और मिस्ड इन दिस फार्मूला, ठीक है। इसमें जो बॉन्ड लाइन है वो मिस है, जैसे यहाँ बीच में लाइन होनी चाहिए थी, ठीक है, हर कार्बन के यहाँ लाइन होनी चाहिए थी यहाँ, लेकिन इसमें कंडेंस में नहीं होगी, मिक्स होगा वो कंडेंस, ठीक है। ये बात आपको समझ आई। अब हम चलते हैं आगे। अब आगे आपको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ते वक्त इस बात का ख़ास ख्याल रखना है कि आपको ये पता होना चाहिए कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में किस तरीके से हमारे पास पैटर्न चलता है और किस तरह से आपको इसकी अरेंजमेंट करनी है। अगर आप ये याद रख लेंगे तो आपको बहुत सहूलत रहेगी। देखें क्या है ऑर्गेनिक कंपाउंड में क्या होता है, ओपन चेन, साइक्लिक कंपाउंड, ठीक है, open chain compound and the cyclic compound. Open chain सीधी सीधी चेन होगी, open chain is the straight chain and the cyclic chain means the close chain, ये क्लोज चेन होगी, ठीक है। इसके बाद देखें यहाँ पर साइक्लिक के कई पार्ट्स हैं, काइंड्स हैं, या एरोज दे रखे हैं। हम पहले ये देख लेते हैं ओपन चेन कंपाउंड कैसे होंगे। Are two types, straight chain compound and the branched chain, straight chain and the branched chain.
देखें स्ट्रेट चेन कैसी होगी। अब हम आपको दिखा रहे हैं स्ट्रेट चेन और फिर उसके बाद होगी ब्रांच चेन, ताकि आपको पता चले कि स्ट्रेट कैसी है और ब्रांच कैसी है। आसानी से आप बता सकते हैं, कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं है। ये देखें, ये स्ट्रेट चेन, ओपन चेन, और ओपन चेन में क्या आएगा, स्ट्रेट चेन, ठीक है। स्ट्रेट चेन देखें, सीधे सीधे कार्बन है और साइड में हाइड्रोजन। ब्रांच चेन ये हम बना देते हैं आपको। ब्रांच चेन हमने यूँ नहीं बनाई कि हम आपके सामने बनाएंगे, ताकि आपको पता चले कि ब्रांच चेन किस तरीके से बनती है, ठीक है। ये हम ब्रांच चेन यहाँ कंप्लीट करते हैं ताकि आप देखें किस तरीके से है जी। ये हमने चेन बनाई, यहाँ हमने एक ये जगह छोड़ दी। अब इसको हम रेड से आपको हाईलाइट करके दिखाते हैं। ये हमने यहाँ पर कार्बन बनाया, कार्बन, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन और ये हाइड्रोजन, ठीक है। ये हम रेड से यूँ कि हाईलाइट हो जाए, आपको पता चले। Now it is the branch chain, chain में से ब्रांच निकल आई है, ठीक है। कार्बन कार्बन का लिंक हुआ और ब्रांच निकल आई है, ठीक है। ये ओपन चेन हो गई। अब इसके बाद क्या है हमारे पास, ओपन चेन के बाद अब आगे चलते हैं तो आप इस चार्ट को फॉलो करेंगे और साथ साथ आपको पता चलता जाएगा कि कौन कौन सा हमारे पास प्रोसेस इसमें चलेगा जी। अभी देखें यहाँ क्या है हमारे पास, ठीक है। ये हो गया हमारे पास straight chain and the branch chain. हमने ब्रांच आपको बना के बता दी है। अब यहाँ पर ये हुआ क्लोज, अब हमारे पास ये वाला आएगा, ठीक है। कौन सा वाला, साइक्लिक कंपाउंड। साइक्लिक में heterocyclic, heterocyclic means the compound of carbon but also having the hetero means different, means the nitrogen, oxygen and sulphur in this chain. Chain में नाइट्रोजन भी हो सकता है, ऑक्सीजन भी और सल्फर भी, मीन्स अदर दूसरे एलिमेंट्स होंगे। एंड होमो मीन्स क्या होता है, होमो मीन्स होता है सेम, ठीक है। ये आपको मालूम है, आप पढ़ते हैं बायो में भी आपको मालूम है। होमो मीन्स क्या होगा, होमो मीन्स है, ये देखिए होमो मीन्स सेम। अब होमो कंपाउंड में क्या होगा, इसमें having atom carbon and hydrogen, इसमें कार्बन एंड हाइड्रोजन होगा। इसमें क्या आ जाएगा, रिंग भी आ सकता है इसमें। फॉर एग्जाम्पल क्या है इसमें देखें, ये हेट्रो हो गया और ये होमो है। अब होमो में क्या होगा, होमो देखें आगे चला तो आगे चल के एसाइक्लिक एंड द एरोमेटिक, ठीक है। होमो क्या होगा, एसाइक्लिक एंड द एरोमेटिक। अब हम यहाँ आपको बताते हैं इसके बारे में ताकि आपको क्लियर हो जाए ये मैटर भी। आप ये देखें, हमने आपको बताया इसमें क्या है। इसमें आप थोड़ी सी ये बात याद रखेंगे कि इन चेन्स में क्या होगा। इनमें देखें होमोसाइक्लिक, होमोसाइक्लिक क्या है हमारे पास, ये होमोसाइक्लिक है। होमोसाइक्लिक को क्या कहेंगे? कार्बोनाइलिक, ठीक है, कार्बोनाइलिक कंपाउंड, कार्बोनाइलिक कंपाउंड होंगे, ये साइक्लिक कंपाउंड होंगे। इसमें क्या आएगा? Alicyclic means not benzene ring. Alicyclic में याद रखना है कि हमारे पास रिंग तो बन जाएगा लेकिन बेंजीन नहीं होगा। रिंग कैसे बनेगा? रिंग इस तरीके से बनेगा कि वो किसी ना किसी तरीके से खुद को टर्न करके बंद कर लेगा, क्लोज कर लेगा, ठीक है, तो रिंग बन जाएगा, क्लोज कर लेगा। अब कैसे क्लोज करेगा? देखिए हमारे पास टू का तो हम क्लोज कर ही नहीं सकते, ठीक है, लेकिन अगर थ्री होता तो ये हमने क्लोज कर दिया, बन गया ना ट्रायंगल। देखें ये क्लोज हो गया, ठीक है, और ये भी क्लोज हो गया, means three carbon, three carbon prop, ठीक है, propane, butane, four carbon butane, ये देखें फाइव कार्बन, अभी हम यहाँ बना रखा है, आपको दिखाते हैं। Five carbon, five means pent, six means hex, ठीक है। अब ये हमने यहाँ स्ट्रक्चर बना रखा है, आप ये देखें, आपको हमने पहले से बना लिया ताकि हमारा टाइम भी बच जाए और हम आराम से आपको समझा लें और काम कर लें, ठीक है। ये देखिए आपको नज़र आ रहा है कि यहाँ पर हमने क्या किया है, ये कंपाउंड हमने आपको दिखाए हैं, ठीक है। ये कंपाउंड्स कौन-कौन से हैं देखें, ये नज़र आ रहे हैं आपको, ये रहे carbonylic, alicyclic, not benzene ring. इसमें क्या है, साइक्लोप्रोपेन हो गया, साइक्लो यानी three carbon, cyclobutane means four carbon and the cyclopentane means five carbon. अब जहाँ भी बेटा ये कार्बन होगा ना, कार्बन के साथ आपने क्या करना है, आपने हाइड्रोजन इसके साथ अटैच कर दें या ओनली कार्बन लिखें तब भी ये इसी तरीके से सही है, लेकिन हम आपको यहाँ अटैच करके दिखा देते हैं ताकि आपको पता रहे कि क्या करना है। कार्बन, कार्बन के साथ यहाँ पर आप हाइड्रोजन लगा दें, एच टू हो गया, यहाँ आपने एच टू लगाया, यहाँ आपने एच टू लगाया, यहाँ एच टू लगाया, क्योंकि बॉन्ड बनेगा कार्बन कार्बन के दरमियान, ठीक है। अब आप काउंट कर लें, ये जो लाइन लगी है ना ये हाइड्रोजन की, two hydrogen three four, two hydrogen three four, ठीक है। ये हम इसको काउंट करेंगे क्योंकि आप ये बात याद रखेंगे कि इनका जो है बड़ा कौन है, इनका बड़ा है मीथेन। मीथेन के पास कितने हैं, फोर हाइड्रोजन है, इसलिए आपने हाइड्रोजन की तादाद को पूरा रखना है, हाइड्रोजन पूरा पूरा होना चाहिए तो अपने आप ही वो कंपाउंड सही होगा, ठीक है। अब इसके बाद देखें हमारे पास क्या है, ये साइक्लो, ठीक है, ये क्या है देखें साइक्लो हेक्सेन, इसमें भी आप देखें यहाँ पर आप लगा दें हाइड्रोजन। अब आप देखें इसमें सिंगल बॉन्ड है, ठीक है, यहाँ आप सब जहाँ हमने ये बॉन्ड लाइन दिखाई है इसके साथ सब में हाइड्रोजन लग जाएगा, लेकिन आप देख रहे हैं सिंगल बॉन्ड है। और ये क्या है, ये हमें याद रखना है, above these are not the aromatic, हमें ये बात याद रखनी है, above these are not aromatic, ये एरोमेटिक नहीं है, ठीक है, आपने ये बात याद रखनी है।
अब एरोमेटिक कौन से हैं, अभी हम आपको एरोमेटिक का बता देते हैं। ये देखें, ये एरोमेटिक कंपाउंड होंगे। एरोमेटिक कंपाउंड कहाँ से निकले हैं हमारे पास? अरोमा। अरोमा मीन्स क्या होगी? सेंट, खुशबू। अरोमा मीन्स क्या है? सेंट है, खुशबू है अरोमा मीन्स। तो ये देखें, ये हमने क्या लिखा है यहाँ पर, अरोमा दिखाया आपको, Greek word, it is the Greek word, it is the Greek word aromatic compound. Greek means sweet spice and aroma means fragrant and it is the benzene. अब ये बेंजीन, इसका नाम कैसे आया, आपने ये बात देखनी है कि इसका नाम कैसे बेंजीन पड़ा, किसने इसका नाम बेंजीन डाल दिया। इस बात के लिए आप थोड़ा सा ये देखें, इसका स्ट्रक्चर हमने यहाँ लिखा है, हम आपको ताकि अच्छे से बता दें, आपको समझ आए। एक्चुअली ये था कि बहुत साइंटिस्ट ने बड़ी कोशिशें की, ठीक है, कि कोई ना कोई नाम दिया जाए, कुछ ना कुछ हो, लेकिन कोई नाम वो ना दे पाए। इसके बाद क्या है, ऑगस्टन केक्यूल, केक्यूल ने दिन का टाइम था, दिन के टाइम पर काफ़ी टाइम हो गया था, लेकिन वो समझ नहीं पा रहे थे कि हम किस तरीके से इसको नेम दें और क्या करें। तो केक्यूल ने दिन में एक ख्वाब देखा। उसने देखा कि स्नेक क्या कर रहा है, ख्वाब में देखा कि स्नेक अपनी ही टेल को खा रहा है, स्नेक ईट ओन टेल, ठीक है, अपनी टेल को खा रहा है। तो उसे समझ आया कि यानी मुझे बेंजीन का ऐसा स्ट्रक्चर बना के देखना चाहिए। साइंसदान थे, मीन्स खुदा ताला ने उसकी हेल्प की और उसने ये स्ट्रक्चर, जब बाद में उसकी आँख खुली तो उसने ये स्ट्रक्चर बनाया, तो उसको पता चला कि भाई ये बन सकता है स्ट्रक्चर। It means क्या है, आपने याद रखना है, इसकी शेप कैसी है, इसकी साइक्लोहेक्सेन जैसी है, ठीक है, साइक्लोहेक्सेन जैसी है। लेकिन आप इसका डिफरेंस याद रखें। देखिए साइक्लोहेक्सेन ये है बेटा, साइक्लोहेक्सेन है ना, ये देखें ये रहा, ये साइक्लोहेक्सेन है। अब क्या डिफरेंस है, साइक्लोहेक्सेन में ओनली सिंगल बॉन्ड है, ठीक है, सिंगल बॉन्ड है, नॉट डबल बॉन्ड। यहाँ पर आपको याद रखना है बेंजीन और एरोमेटिक कंपाउंड क्या होगा, एरोमेटिक कंपाउंड में सिंगल और डबल बॉन्ड होगा अल्टरनेट पर। Means benzene is the aromatic compound because having the aroma means smell और the fragrant. So benzene having not single bond but benzene has the double bond on alternate, double and single bond alternate manner. देखिए एक के बाद एक, अल्टरनेट मीन्स एक के बाद एक, डबल फिर सिंगल, डबल फिर सिंगल, फिर डबल फिर सिंगल, ठीक है। और यहाँ पर ये हाइड्रोजन लगेगा, यहाँ पर सारे में जहाँ हमने ये बॉन्ड लाइन दिखाई है यहाँ पर हाइड्रोजन लगेगा। ये आप लगाएं तो भी सही है, नहीं लगाएं तो भी सही है, ठीक है। ये हमने आपको इसका स्ट्रक्चर बता दिया है। अब क्या है, आपने इसके स्ट्रक्चर को देखना है, समझना है और इस टेबल को आपने याद रखना है। आप इस टेबल को याद रखेंगे तो आपको आसानी से आगे समझ आएगा।
और सिर्फ इसके नाम में ही सब छुपा है, ठीक है बेटा। इसका नेम देखें और नेम को देखकर आप ये कह सकते हैं कि आपके पास मेन जो है कौन-कौन से कंपाउंड है और किस तरीके के हैं। बड़ी क्लासेस में भी पहुंच के बच्चों को जब उसकी बेसिक बातें पता नहीं होती तो उन्हें समझ नहीं आता। समझ आ गया? Hetero means different, homo means same, same means carbon and hydrogen, and carbon hydrogen acyclic, acyclic में बेंजीन रिंग नहीं होगा और क्या अल्टरनेट पर डबल बॉन्ड भी नहीं होगा। तो इसमें यह है नो बेंजीन रिंग, देखिए उन्होंने लिख के दिया है नो बेंजीन रिंग। और इसमें क्या होगा, अरोमा में, एरोमेटिक में, इसमें है बेंजीन रिंग, इसमें है बेंजीन रिंग, ठीक है, लाजमी। अब आपने इस बात को याद रखना है। इसके बाद हम आपको नेक्स्ट ये बताते हैं कि कैटिनेशन क्या है, ठीक है, कैटिनेशन और फिर क्या है इसमें isomerism and carbon covalent bond and the multiple bond क्या होते हैं। अभी आप इस टेबल को याद करेंगे, याद करके अच्छे से इसको लिख के देखेंगे ताकि आप अच्छे से इसको काम कर सकें, ठीक है, इस्तेमाल कर सकें। इस टेबल को याद करने से आपको पूरा आपका जो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का चैप्टर है आपको बहुत सारी बातें आपको क्लियर हो जाएंगी, ठीक है बेटा। अब अपना ख्याल रखिएगा, पढ़ें, मेहनत करें और छोटी-छोटी सी बातें इनको याद रखेंगे तो आपके कंसेप्ट क्लियर रहेंगे, फिर आपको कुछ भी हार्ड नहीं लगेगा, ठीक है। अपना बहुत ख्याल रखें। ओके, अल्लाह हाफिज़।